हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको चैप्टर सेवन har ki jeet पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको आपकी किताब के दूसरे पाठों के वीडियो भी मेरे चैनल पर मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। देखिए बच्चों, पाठ का नाम है har ki jeet। यह एक स्टोरी है, कहानी है। इसे सुदर्शन ने लिखा है। इसके लेखक कौन है? सुदर्शन। अब आप पाठ का शीर्षक देखिए, har ki jeet। तो har ki jeet क्यों इस, क्यों इसका शीर्षक रखा है? क्योंकि इस कहानी में बताया गया है कि जो बाबा भारती हैं उनकी दयालुता के कारण कैसे उनकी हार जीत में बदल जाती है। ठीक है, अब मैं कहानी शुरू करती हूँ। पहला पैराग्राफ देखिए। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। देखो बच्चों, एक जो माँ होती है वो अपने बेटे को देखकर खुश होती है तो उसे बेटे को देखने में मज़ा आता है। वैसे ही किसान मतलब फार्मर, फार्मर को अपने खेत मतलब फार्म को देखकर जो मज़ा मिलता है वही आनंद मतलब वही मज़ा जो बाबा भारती है उनको अपने घोड़े को देखकर मिलता था। मतलब वो अपने घोड़े से बहुत प्यार करते थे बाबा भारती। ठीक है, आगे देखिए, भगवत भजन से जो समय बचता वह घोड़े को अर्पण हो जाता। देखो बच्चों, जो बाबा भारती थे वो बहुत संत प्रवृत्ति के थे, वो बहुत पूजा पाठ करते थे, इसीलिए वो मंदिर में रहते थे। तो वो भजन करते थे, तो भजन से जो टाइम बचता था वह घोड़े को अर्पण का मतलब है देने से, कि वह घोड़े को देते थे, मतलब वो अपना समय घोड़े के साथ व्यतीत करते थे। आगे देखो, वह घोड़ा बहुत ही सुंदर और बलवान था। बलवान मतलब स्ट्रांग, पावरफुल था। इसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में ना था। इस लाइन का मतलब है कि उसकी बराबरी का घोड़ा, उसके जैसा घोड़ा कोई दूसरा था ही नहीं उस पूरे इलाके में, उस पूरे एरिए में वैसा घोड़ा कोई था ही नहीं। आगे देखो, बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते। तो बाबा भारती ने उसका क्या नाम रखा था घोड़े का? सुल्तान रखा था। अपने हाथ से खरहरी करते। खरहरी का मतलब होता है बच्चों, जैसे जैसे आपकी मम्मी आपके बालों की कंघी करती है ना, कॉम्बिंग करती है, वैसे क्या है घोड़े की कंघी की जाती है। तो घो कंघी या ब्रश जिससे कि घोड़े के बाल निकाले जाते हैं ना, साफ किए जाते हैं, उसे खरहर बोलते हैं। तो वो क्या करते थे, जो घोड़े हैं उसके कंघी किया करते थे अपने हाथों से, खुद दाना खिलाते, खुद उसे खाना खिलाते थे और देख देख कर प्रसन्न होते थे। प्रसन्न मतलब हैप्पी। और घोड़े को देखकर जो बाबा भारती थे वो बहुत खुश होते थे। आगे देखो, उन्होंने रुपया माल, असबाब असबाब का मतलब होता है बच्चों वस्तु या सामान, थिंग्स, ज़मीन, लैंड आदि सब कुछ छोड़ दिया था। उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया था, मतलब उसे, उन्हें किसी भी चीज़ से लगाव नहीं रहा, अटैचमेंट नहीं रहा, रुपया पैसा किसी चीज़ से अटैचमेंट नहीं था। तो उन्हें किससे अटैचमेंट था? उन्हें सिर्फ अपने घोड़े से अटैचमेंट था, जिसका नाम क्या था? सुल्तान। वो सुल्तान कहकर उसे बुलाते थे। आगे देखो, यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी। नगर मतलब टाउन, टाउन की जो लाइफ है ना वो भी उनको पसंद नहीं थी। घृणा मतलब नफरत करना, उन्हें पसंद नहीं थी, उन्हें गांव का जीवन पसंद था। आगे देखो, अब गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते, मंदिर मतलब टेम्पल, टेम्पल में रहते थे वो, क्योंकि वो दिन भर पूजा पाठ करते थे ना, वो संत थे, साधु थे। आगे देखो, और भगवान का भजन करते थे। मैं सुल्तान के बिना न रह सकूंगा, नहीं रह सकूंगा, उन्हें ऐसा लगने लगा था, मतलब वो सोचने लगे थे। उनका अटैचमेंट सुल्तान मतलब जो उनका घोड़ा था उससे इतना ज़्यादा हो गया था कि वो सोचने लगे थे कि मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकता। आगे देखो, बे उसकी चाल पर लट्टू थे। चाल का मतलब होता है बच्चों गति, स्पीड, है ना। लट्टू होना एक्चुअली एक मुहावरा है, उसका मतलब होता है मोहित होना, फिदा होना। तो वो जो घोड़े की चाल थी ना उस पर बहुत फिदा थे, बहुत लट्टू थे उस पर, मतलब बहुत मोहित थे। कहते ऐसे चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। वे कहते थे कि मेरा जो घोड़ा है वो ऐसे चलता है जैसे मोर होता है ना, पिकॉक जो होता है वो घटा मतलब बादलों को देखकर नाचता है। जब भी भी बादल आसमान में घिर जाते हैं तब तब मोर खुशी से नाचता है, वैसे मेरा घोड़ा चलता है। आगे देखो, जब तक संध्या के समय, संध्या मतलब इवनिंग, शाम के समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर न लगा लेते उन्हें चैन न आता। इसका मतलब है कि रोज शाम को वो सवारी करते थे, राइडिंग करते थे घोड़े की। ठीक है, आगे देखो, खड़क सिंह उस इलाके का कुख्यात डाकू था। बच्चों कुख्यात का मतलब होता है बदनाम। देखो, जो बुरे काम के लिए जाना जाता है उसे हम कुख्यात कहते हैं, और डाकू बोलते हैं डकैत को, रॉबर, जो दूसरों की चीज़ें चुरा लेते हैं, जो दूसरों से लूटपाट करके चीज़ें ले लेते हैं, छीन लेते हैं। ठीक है, लोग उसका नाम सुनकर ही कांपते थे, डरते थे सब लोग उससे। होते होते सुल्तान की कीर्ति, कीर्ति का मतलब होता है यश, बहुत फेमस हो गया सुल्तान, उसके कानों तक पहुंच गई। इसका मतलब है कि सुल्तान इतना फेमस हो गया कि खड़क सिंह ने भी एक दिन सुल्तान के बारे में सुन लिया था। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। अधीर का मतलब होता है बेचैन, मतलब मतलब क्या है ना कि खड़क सिंह है ना, उसकी इच्छा हुई सुल्तान को देखने की कि ऐसा घोड़ा मैं भी देखना चाहूँगा जो इतना बहादुर है, जो इतना सुंदर है, बलवान है। तो वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुंचा और नमस्कार करके बैठ गया।
तो ये जो खड़क सिंह है, वो बाबा भारती के पास एक दिन आया आया और उसने बाबा को नमस्कार किया। तो बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह क्या हाल है कि तुम कैसे हो? खड़क सिंह ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है कि आपकी दया से मैं अच्छा हूँ। उसका कहने का मतलब ये है। कहो इधर कैसे आए? उन्होंने रीज़न पूछा, भाई तुम क्यों आए हो यहाँ पर? तो तो उसने कहा कि सुल्तान की चाह खींच लाई। इसका मतलब है कि मैं सुल्तान को देखने की इच्छा से यहाँ पर आया हूँ। विचित्र जानवर है। विचित्र का मतलब होता है अनोखा, स्ट्रेंज, सबसे अलग था वो घोड़ा जो था वो सबसे अलग था, इसीलिए विचित्र बोला उसको। देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे। बाबा भारती क्या कह रहे हैं कि जो घोड़ा है वो सबसे अलग है, उसको जब तुम देखोगे तो तुम खुश हो जाओगे। प्रसन्न मतलब खुश होना, हैप्पी होना। आगे देखो, मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है। अब ये जो खड़क सिंह है वो कह रहा है कि मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है। प्रशंसा मतलब तारीफ और तारीफ सुनी है मैंने उसकी। उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी। चाल मतलब स्पीड की, जैसे घोड़ा चलता है ना उससे तुम्हारा मन मोहित हो जाएगा। कहते हैं देखने में भी बड़ा सुंदर है, क्या कहना, जो उसे एक बार देख लेता है उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है। छवि मतलब चित्र, इमेज, कि जो भी एक बार घोड़े को देख लेता है ना वो उससे खुश हो जाता है और उसका जो चित्र है उसके दिमाग में फिट हो जाता है। बहुत दिनों से अभिलाषा थी, आज उपस्थित हो सका हूँ। अभिलाषा का मतलब होता है इच्छा, कि मेरी बहुत दिन से इच्छा थी घोड़े को देखने के लिए, इसीलिए मैं आज यहाँ पर आया हूँ। आगे देखो, बाबा भारती और खड़क सिंह अस्तबल में पहुंचे। अस्तबल बोलते हैं बच्चों तवेले को, स्टेबल को, जहाँ पर घोड़े रखे जाते हैं। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, प्राउडली। गम खड़क सिंह ने घोड़ा देखा, आश्चर्य, सरप्राइज हो गया वो घोड़े को देखकर। उसने सहस्त्रों घोड़े देखे थे। सहस्त्रों का मतलब है यहाँ पर हजारों से, थाउजेंड, कि उसने थाउजेंड घोड़े देख रखे थे, पर ऐसा घोड़ा उसने कभी नहीं देखा था। परंतु ऐसा बाका, बाका का मतलब होता है बच्चों सुंदर और बहादुर, ब्रेव घोड़ा उसकी आंखों से कभी ना गुजरा था। इसका मतलब है कि ऐसा घोड़ा उसने कभी नहीं देखा था जो इतना सुंदर हो, बहादुर हो। सोचने लगा, भाग्य की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। अब उसका मन कर रहा है, उसकी इच्छा हो रही है कि ये घोड़ा तो मेरे पास होना चाहिए था, ये घोड़ा बाबा के पास क्यों है? इस साधु की ऐसी चीजों से, इस साधु को ऐसी चीजों से क्या लाभ? कुछ देर तक आश्चर्य में खड़ा रहा। इसके पश्चात उसके हृदय में हलचल होने लगी, मतलब वो सोचने लगा कि काश ये घोड़ा मेरे पास होता। बालकों सी अधीरता, अधीरता का मतलब है बेचैनी। जैसे बच्चों की मन में इच्छाएं बहुत होती है ना, कोई भी जब वो नई चीज़ को देखते हैं तो बच्चों के मन में इच्छा हो जाती है कि ये मेरी होनी चाहिए। वैसे ही खड़क सिंह की इच्छा हुई कि ये घोड़ा काश मेरे पास होता। ठीक है, तो बालकों सी अधीरता से बोला, परंतु बाबा जी इसकी चाल ना देखी तो क्या, कि मैंने तो इसको चलता हुआ नहीं देखा, चाल मतलब स्पीड नहीं देखी मैंने। तो बाबा जी भी मनुष्य थे।
अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरे के मुख मतलब होता है मुँह से सुनने के लिए, सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया। मतलब वो भी खुश हो गए कि अरे मेरे घोड़े की कितनी तारीफ़ हो रही है, खड़क सिंह मेरे घोड़े की तारीफ़ कर रहा है। तो घोड़े को खोलकर बाहर ले आए। अब वो घोड़े को उन्होंने खोला वहाँ से, अस्तबल से, और वो उसको बाहर ले आए। घोड़ा वायु वेग में उड़ने लगा। वायु बोलते बेटा हवा को, तो हवा की गति, जैसे हवा की गति कैसी होती है, तेज होती है, फास्ट होती है, वैसे घोड़ा तेज गति में चलने लगा। तो घोड़े की चाल देखकर, उसकी स्पीड देखकर उसके हृदय पर सांप लौट गए। सांप लौटना एक मुहावरा है, उसका अर्थ होता है ईर्ष्या होना, जलन होना। उसको इतनी जलन हो रही थी कि बाबा के पास क्यों है इतना अच्छा घोड़ा, ऐसा घोड़ा तो मेरे पास होना चाहिए था। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर वह अपना अधिकार समझने लगता था। अधिकार मतलब राइट। उसको ऐसा था जो भी वो वस्तु देखता था उसे पसंद आती थी वो छीन लेता था, क्योंकि वो तो डाकू था ना। उसके पास बाहुबल था, मतलब शक्ति थी, और आदमी थे, बहुत सारे आदमी भी उसके साथ थे। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी मैं ये घोड़ा आपके पास न रहने दूँगा। देखो उसने बाबा को धमकी दी है। उसने बाबा को क्या धमकी दी है कि बाबा जी ये जो घोड़ा आपके पास है ना, ये आपके पास मैं नहीं रहने दूँगा, मैं ये घोड़ा ले लूँगा। आगे देखो बाबा भारती डर गया। बाबा भारती इस धमकी से बहुत डर गए कि अरे ये तो मेरा घोड़ा ले लेगा। अब उन्हें रात को नींद नहीं आती। अब डर की वजह से वो रात को सोते नहीं थे। सारी रात अस्तबल की रखवाली कटने लगी। क्यों वो अस्तबल की, अस्तबल मतलब तवेला जहाँ पर घोड़े रखे जाते हैं, वो क्यों सुरक्षा करने लगे अस्तबल की? क्योंकि उनको मन में डर था कि खड़क सिंह किसी भी दिन आएगा और मेरे घोड़े को लेके जाएगा, चुरा लेगा मेरे घोड़े को। आगे देखो, प्रतिक्षण का मतलब होता है एवरी मूवमेंट, हर क्षण खड़क सिंह का डर लगा रहता था। परंतु कई महीने बीत गए, बहना आया। अब उस उनके मन में डर हो गया था कि कभी भी खड़क सिंह आ सकता है, पर कई सारे मंथ निकले लेकिन खड़क सिंह नहीं आया। यहाँ तक कि बाबा भारती कुछ असावधान हो गए थे। देखो बच्चों, शुरू शुरू में हम लोग बहुत केयर लेते हैं चीज़ों की, फिर धीरे धीरे हम केयरलेस हो जाते हैं। तो वो भी बाबा भारती भी थोड़े से केयरलेस जैसे हो गए थे कि अब खड़क सिंह नहीं आएगा, मुझे टेंशन की ज़रूरत नहीं है। आगे देखो, संध्या का समय था। संध्या मतलब इवनिंग थी। बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे, वो राइडिंग कर रहे थे। इस समय उनकी आँखों में चमक थी, खुश थे वो। मुख पर प्रसन्नता, मुख मतलब मुँह पर प्रसन्नता मतलब खुशी, बहुत खुश थे बाबा भारती। कभी घोड़े के शरीर को देखते, उसकी बॉडी को देखते, कभी उसके रंग कलर को देखते, और वह मन में फूले ना समाते। फूला ना समाना एक मुहावरा है बच्चों, उसका अर्थ होता है बहुत ज़्यादा खुश हो जाना, हैप्पी हो जाना।
सहसा मतलब होता है सडनली, अचानक, कि अचानक एक और से आवाज़ आई, साउंड आया उनको, ओ बाबा इस कंगले की सुनते जाना। कंगले का मतलब था कंगाल, गरीब, जिसके पास कुछ ना हो। अचानक उनको आवाज़ आई, वो तो अपना राइडिंग कर रहे थे सुल्तान पर, घोड़े पर सवारी कर रहे थे। अचानक उनको किसी की आवाज़ आई, साउंड आया कि ओ बाबा इस कंगले की सुनते जाना। आगे देखो, आवाज़ में करुणा थी। करुणा का मतलब दया, बहुत दया से किसी ने कहा। बाबा ने घोड़े को रोक दिया। बाबा तो बहुत ज़्यादा काइंड थे, बाबा बहुत ज़्यादा दयालु थे, वो दूसरों की बहुत सहायता कर, किया करते थे। तो देखा एक अपाहिज, अपाहिज का मतलब होता है बच्चों विकलांग, जिसका जिसका कोई एक हाथ ना हो या कोई पैर ना हो, जो चलने में समर्थ ना हो, जिसे हम बोलते हैं हैंडीकैप्ड। तो एक अपाहिज वृक्ष की छाया में, वृक्ष मतलब पेड़ की छाया में पड़ा कहार रहा था, मतलब दर्द से बोल रहा था। पेड़ के नीचे बैठा था एक विकलांग आदमी, हैंडीकैप्ड आदमी एक पेड़ के नीचे बैठा था और वो रो रहा था एक तरह से। बोला कि, तो बाबा ने कहा कि बोले क्यों, तुम्हें क्या कष्ट है? कष्ट मतलब दुख, कि भाई तुम्हें क्यों, तुम्हें क्या कष्ट है, तुम क्यों रो रहे हो, तुम क्या बात है? तो अपाहिज ने हाथ जोड़ के कहा, बाबा मैं दुखी आ रहा हूँ कि मैं बहुत दुखी हूँ, मुझ पर दया करो कि थोड़ी मेरी हेल्प करो, थोड़ी मुझ पे दया करो। रामबाला यहाँ से तीन मील है, कि यहाँ से तीन मील एक जगह है रामबाला, वहाँ मुझे जाना है, मुझे वहीं जाना है, घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा। परमात्मा मतलब ईश्वर, गॉड, भला मतलब होता है भलाई, कि आपकी भगवान बहुत भलाई करेंगे, आपके साथ अच्छा करेंगे, मुझे आप घोड़े पर बिठा लो क्योंकि मुझे यहाँ से तीन मील एक रामबाला एक जगह है वहाँ पर जाना है। वो विकलांग था, वो चल नहीं पाता था ना, इसीलिए उसने बाबा से कहा। तो उसने, बाबा ने पूछा कि वहाँ तुम्हारा कौन है, कि वहाँ पे कौन है? तो उसने कहा कि दुर्गा दत्त वैद का नाम सुना होगा, उनका सौतेला भाई हूँ। एक वैद जी हैं जिनका नाम है दुर्गा दत्त, मैं उनका सौतेला भाई मतलब स्टेप ब्रदर हूँ। बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर बिठा लिया। बाबा भारती तो बहुत ज़्यादा दयालु थे, उनसे तो किसी का दुख देखा ही नहीं जाता था। तो तो जो विकलांग था, हैंडीकैप्ड था, उसको उन्होंने घोड़े पर बिठा लिया और स्वयं उसकी लगाम पकड़कर धीरे धीरे चलने लगे। धीरे धीरे चलने लगे बाबा भारती। सहसा मतलब अचानक उन्हें एक झटका सा लगा और लगाम हाथ से छूट गई। लगाम किसकी? घोड़े की लगाम, जिसे पकड़कर घोड़ा चलता है ना। उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा, मतलब बहुत ज़्यादा वो सरप्राइज हो गए जब उन्होंने देखा कि अपाहिज मतलब विकलांग घोड़े की पीठ पर तन के बैठा है, कि जो विकलांग आदमी था वो तो अच्छे से बैठा था, वो विकलांग ही नहीं था, और घोड़े को दौड़ाए लिए जा रहा था और वो तो घोड़ा चला रहा था।
उनके मुख से, मुख मतलब मुँह से, भय मतलब डर, विस्मय मतलब आश्चर्य और निराशा से मिली हुई चीख निकल गई। मतलब वो चिल्लाने लगे। उनको इतना ज़्यादा डर लगा और आश्चर्य हुआ कि ये घो, कि एक विकलांग आदमी कैसे घोड़े को चला रहा है। वह अपाहिज डाकू खड़क सिंह था और उन्होंने पहचान लिया कि अरे ये तो खड़क सिंह है डाकू। ये कोई, ये अपाहिज, ये विकलांग आदमी कोई और नहीं है, ये तो खड़क सिंह है। बाबा भारती कुछ देर तक तो चुप रहे। इसके पश्चात मतलब इसके बाद कुछ निश्चय करके पूरे बल से चिल्लाकर बोले, बल मतलब ताकत से बोले, चिल्लाए, शाउटिंग की उन्होंने बोले कि जरा ठहर जाओ, कि रुक जाओ जरा। खड़क सिंह ने आवाज़ सुनकर घोड़ा रोक लिया। अब खड़क सिंह ने भी उनकी आवाज़ सुनकर अपने घोड़े को रोक लिया था। उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, बाबा जी, यह घोड़ा अब ना दूँगा कि अब ये जो घोड़ा है ना सुल्तान, मैं नहीं दूँगा, अब ये घोड़ा मेरा हो चुका है। आगे देखो, मगर एक बात सुनते जाओ। खड़क सिंह ठहर गया मतलब रुक गया खड़क सिंह। बाबा भारती ने निकट जाकर मतलब पास जाकर उसकी ओर ऐसी आँखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है। फिर कहा, यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका। बाबा भारती ने कह दिया खड़क सिंह से कि ये घोड़ा तुम ले लो, तुम्हारा हो चुका है घोड़ा। मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए नहीं कहूँगा कि मैं तुमसे रिटर्न करने के लिए नहीं कहूँगा। वापस करना मतलब रिटर्न करना कि मैं तुम्हें वापस नहीं लूँगा ये घोड़ा, तुम अपने पास रख लो ये घोड़ा। परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ। बच्चों, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखो। परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ। प्रार्थना मतलब होता है रिक्वेस्ट से मतलब है यहाँ पर कि मेरा एक तुमसे प्रार्थना का है, एक रिक्वेस्ट है तुमसे कि इसे अस्वीकार मत करना, मतलब इसको मान लेना। ऐसा मत करना कि इसको मानो नहीं, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। अब जो बाबा भारती उन्होंने कहा कि प्लीज़ मेरा एक रिक्वेस्ट है, उसको मान लो। तो फिर उन्होंने क्या कहा बाबा भारती ने? नहीं, उससे पहले खड़क सिंह ने कहा कि बाबा जी आज्ञा दीजिए, आदेश दीजिए, मैं आपका दास हूँ, केवल यह घोड़ा ना दूँगा। अब खड़क सिंह ने कहा कि आप ऑर्डर दीजिए, मैं आपकी हर बात मानने को तैयार हूँ, पर ये घोड़ा तो मैं आपको नहीं दूँगा। अब घोड़े का नाम ना लो, मैं तुमसे इसके विषय में कुछ नहीं कहूँगा। यहाँ पर बाबा भारती बोल रहे हैं कि मैं तुमसे घोड़े के बारे में कुछ बात नहीं करूँगा, मेरी प्रार्थना केवल यह है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना। प्रकट मतलब बताना नहीं कि जो अभी इंसिडेंट हुआ, तुमने, तुम मेरे घोड़े पर बैठे और मेरा घोड़ा छीन लिया, इस घटना को किसी और व्यक्ति को बताना मत। तो खड़क सिंह का मुँह आश्चर्य से खुला रह गया। उसका विचार था कि उसे घोड़े को लेकर यहाँ से भागना पड़ेगा, परंतु बाबा भारती ने स्वयं उससे कहा, इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना, इससे क्या प्रयोजन सिद्ध हो सकता है? प्रयोजन मतलब उद्देश्य। खड़क सिंह ने बहुत सोचा, बहुत सिर मारा, परंतु कुछ समझ ना सका। हार कर उसने अपनी आँखें बाबा भारती के चेहरे पर गड़ा दी और पूछा, बाबा जी, इसमें आपको क्या डर है? अब देखो, उसको एक बात समझ में नहीं आई खड़क सिंह को कि बाबा भारती ने आसानी से इजीली अपना घोड़ा खड़क सिंह को दे दिया और बस ये कहा कि कि मेरी तुमसे ये एक रिक्वेस्ट है कि ये जो इंसिडेंट हुआ है, अभी घटना हुई है, ये किसी के साथ शेयर मत करना, किसी को बताना मत। तो वो सरप्राइज़ हो रहा है कि ऐसा भारती ने क्यों कहा, बाबा जी ने ऐसा मुझसे क्यों कहा? तो उसने बाबा जी से ही पूछ लिया। तो सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया कि लोगों को अगर इस घटना का पता चल गया तो वे किसी गरीब का, गरीब मतलब पुअर जिनके पास पैसा नहीं रहता है, विश्वास ना करेंगे। यह कहते कहते उन्होंने सुल्तान की ओर, सुल्तान की ओर से इस तरह मुंह मोड़ लिया। मुंह मोड़ना बच्चों एक मुहावरा है, उसका मतलब होता है ध्यान ना देना, इग्नोर करना, जैसे उनका कोई संबंध ही नहीं रहा हो, मतलब कोई रिलेशन ही नहीं है उनका उसके साथ, खड़क सिंह के साथ। देखो बच्चों, अब यहाँ पर एक प्रश्न बनता है कि बाबा भारती ने खड़क सिंह से ऐसा क्यों कहा, क्यों कहा ऐसा कि मेरी तुमसे प्रार्थना है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना, मतलब इस घटना को दूसरों लोगों के सामने प्रकट ना करना। तो मैं इसका उत्तर बता देती हूँ, क्योंकि बाबा भारती ने ये सोचा कि अगर ऐसी घटना दूसरे इंसानों को, दूसरे मनुष्यों को या दूसरे गांव के लोगों को पता चल गई कि एक विकलांग आदमी ने धोखा दिया है, तो कोई भी विकलांग और गरीब व्यक्ति की मदद नहीं करेगा, हर किसी का विश्वास उठ जाएगा। गरीब व्यक्तियों से, विकलांग व्यक्तियों से आ, हर किसी का विश्वास उठ जाएगा, मतलब कोई भी ट्रस्ट नहीं करेगा ऐसे लोगों पे, क्योंकि हर किसी को मन में लगेगा कि ये मुझे चीट करेगा। गरीब लोग धोखेबाज लगेंगे, क्योंकि उसने धोखा किया था, खड़क सिंह ने धोखा किया था, वो अपाहिज नहीं था, फिर भी उसने नाटक किया, ड्रामा किया अपाहिज होने का, और उसने घोड़ा छीन लिया था। किससे? बाबा से। तो अगर ये घटना दूसरे व्यक्तियों को पता चल गई तो वो भी ये सोचेंगे, वो भी किसी गरीब की मदद नहीं करेंगे, वो हर गरीब को, हर अपाहिज व्यक्ति को क्या समझेंगे? धोखेबाज समझेंगे, और ये बाबा को मंजूर नहीं था। आगे देखिए, बाबा भारती चले गए, परंतु उनके शब्द खड़क सिंह के कानों में उसी प्रकार गूंज रहे थे। मतलब वो सोच रहा था कि बाबा ने मुझसे ऐसे कहा, तो वो ही बात वो सोच रहा था कि सोचता था कैसे ऊंचे विचार है, पवित्र भाव है कि, कि बाबा कितने अच्छे हैं, बाबा दूसरे व्यक्तियों के बारे में कितना सोच रहे हैं। उन्होंने घोड़े के बारे में नहीं सोचा, घोड़ा आसानी से मुझे दे दिया, पर वो दूसरे इंसानों के बारे में सोच रहे हैं, गरीब लोगों के बारे में सोच रहे हैं, विकलांग लोगों के बारे में सोच रहे हैं कि उन्हें इस घोड़े से प्रेम था। इसे देखकर उनका मुख फूल की नाई खिल जाता था मतलब इतने खुश हो जाते थे वो घोड़े को देखकर और उन्होंने इजीली दे दिया खड़क सिंह को घोड़ा। कहते थे, इसके बिना मैं ना रह सकूँगा। इसकी रखवाली में भी कितने रात सोए नहीं, भजन भक्ति न कर रखवाली करते थे, उसकी सुरक्षा करते थे। उनको डर था कि उनका घोड़ा कोई ना ले ले, इसलिए वो रात को सो, सोते नहीं थे और वो उसकी सुरक्षा के लिए वो रात भर जगते थे और वो ही घोड़ा उन्होंने खड़क सिंह को दे दिया। तो यही बात का उस, उन्हें आश्चर्य हुआ खड़क सिंह को कि परंतु आज उनके मुख पर दुख की रेखा तक ना दिखाई ना पड़ती थी मतलब वो बिल्कुल दुखी नहीं थे। जब वो घोड़ा खड़क सिंह को दे रहे थे और दे दिया था, तब वो बिल्कुल दुखी नहीं थे। उन्हें केवल यह ख्याल था मतलब यही उनके थॉट थी दिमाग में कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना ना छोड़ दें मतलब ट्रस्ट करना ना छोड़ दें। ऐसा मनुष्य मनुष्य नहीं देवता। बच्चों, आज के ज़माने में ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं? हर कोई इंसान अपने बारे में सोचता है, हर कोई इंसान सेल्फिश होता है, इतना कौन दूसरे के बारे में सोचता है? लेकिन बाबा भारती ऐसे इंसान थे, वो परोपकार में विश्वास करते थे, गरीब लोगों की मदद में विश्वास करते थे। इसीलिए तो उन्होंने एक अपाहिज व्यक्ति की मदद के लिए उसे घोड़े पे बिठाया था, लेकिन उन्हें को, उन्हें नहीं पता था कि ये खड़क सिंह है और खड़क सिंह ने उनको, उनसे धोखे से वो घोड़ा छीन लिया था। ठीक है, आगे देखिए। रात्रि के अंधकार में, रात्रि मतलब रात हो गई थी फिर, अंधकार मतलब अंधेरे में खड़क सिंह बाबा मंदिर के, बाबा भारती के मंदिर में पूछा, मंदिर में ही रहते थे ना बाबा भारती, तो वो मंदिर चला गया। चारों ओर सन्नाटा था, रात में तो सन्नाटा ही रहता है ना, सब जगह सुनसान रहता है, आवाज़ें नहीं रहती है। आकाश में तारे टिमटिमा रहे थे, थोड़ी दूर तक गाँव के कुत्ते भौंक रहे थे। मंदिर के अंदर कोई शब्द सुनाई न देता था। रात में हर कोई सो जाता है, एकदम सुनसान रहता है, आवाज़ें नहीं रहती है। खड़क सिंह सुल्तान की बाग, बाग का मतलब होता है घोड़े की जो लगाम होती है ना, जैसे रस्सी होती है, उसको पकड़े हुआ था। अब ये जो खड़क सिंह है वो सुल्तान को लेकर बाबा भारती के मंदिर आ गया था, ठीक है। तो वह धीरे धीरे अस्तबल के फाटक पर पहुंचा। अस्तबल जहाँ पर घोड़े रखे जाते हैं, जहाँ पर सुल्तान रहा करता था। फाटक मतलब दरवाजे पर पहुंच गया था। फाटक खुला पड़ा था, दरवाजा खुला था। किसी समय वहाँ बाबा भारती स्वयं लाठी लेकर पहरा देते थे। लाठी मतलब स्टिक। पहले जब ये था सुल्तान, तब उनको डर था कि सुल्तान को कोई ले जाएगा, तो बाबा भारती क्या करते थे, दरवाजे पर पहरा देते थे, रखवाली करते थे कि कोई मेरे घोड़े को ले ना जाए। अब तो सुल्तान था नहीं, तो उनको कोई डर था नहीं, इसलिए उन, उन्होंने वो दरवाज़ा, वो फाटक खुला ही छोड़ दिया। परंतु आज उन्हें किसी चोरी, किसी डाके का भय न था। खड़क सिंह ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बांध दिया। अब उसने देखो, उसका मन बदल चुका है, खड़क सिंह का मन बदल चुका है और उस, वह घोड़ा वापस लेके आया और उसे अस्तबल लेके गया और वापस उस घोड़े को वहीं बांध दिया और बाहर निकलकर सावधानी से फाटक बंद कर दिया और वापस उसने जो फाटक मतलब दरवाज़ा बंद कर दिया।
उस समय उसकी आँखों में नेकी के आँसू थे, नेकी मतलब भलाई के। अब वो बदल गया था तो वो उसके आँखों में आँसू आ गए, पर कौन से वाले आँसू? खुशी के आँसू, कि वह दूसरे की मदद कर रहा है, वह बाबा को वापस उनका घोड़ा लौट आ रहा है। रात्रि का तीसरा पहर बीत चुका था, चौथा पहर आरंभ होते ही बाबा भारती ने अपनी कुटिया, भाई मंदिर में भी कुटिया मतलब एक प्लेस था जहाँ पर वो रहते थे, उनका जो कमरा था, उनकी जो झोंपड़ी थी, कुटिया मतलब झोंपड़ी थी, से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया। बाहर आए बाबा भारती, उन्होंने ठंडे पानी से स्नान किया। इसके पश्चात, सॉरी, उसके पश्चात इस प्रकार जैसे कोई स्वप्न में चल रहा, स्वप्न मतलब सपना, ड्रीम, उनके पाँव अस्तबल की ओर बढ़े और वो अस्तबल की ओर आए, मतलब जहाँ पर घोड़े रखे जाते हैं तवेला। परंतु फाटक पर पहुँच के उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। अब बाद में उनको याद आया कि अरे मैं क्यों जा रहा हूँ अस्तबल में, अब तो सुल्तान है नहीं, सुल्तान को तो खड़क सिंह ले गया, उनको थोड़ी ना पता है, उनको नहीं पता है कि खड़क सिंह ने घोड़ा वापस लौटा दिया, उनको इस बात का पता नहीं है। साथ ही घोर निराशा, मतलब बिल्कुल होपलेस एकदम, ने पावों का मन मन भर का बना दिया, वे वहीं रुक गए। वो वापस रुक गए थे। घोड़े ने अपने स्वामी के पांवों की चाप को पहचान लिया और जोर से हिनहिनाया। देखो बच्चों, जो जानवर रहते हैं वो अपने स्वामी से, अपने मालिक से बहुत प्यार करते हैं। तो घोड़ा पहचान गया था अपने मालिक के पैरों की, इसको ये जो चाप होता है ना, इसका मतलब होता है पैरों की आवाज़, पग ध्वनि जिसे बोलते हैं। तो जो सुल्तान था वो बाबा भारती के पैरों की आवाज़ को पहचान गया था और पहचान के वो खुशी से जोर जोर से हिनहिनाया। ठीक है, आगे देखो, अब बाबा भारती आश्चर्य, सरप्राइज और प्रसन्नता, खुश हो गए, से दौड़ते हुए अंदर घुसे। अब उनको लगा कि ये कैसे हो गया, ये सुल्तान यहाँ कैसे आ गया। तो वो अस्तबल में गए और उन्होंने अपने प्यारे घोड़े को गले से लिपटकर इस प्रकार रोने लगे। खुश हो गए, बहुत खुश हो गए और खुशी से उनकी आँखों में आँसू आ गए। मानो कोई पिता बहुत दिन के बिछड़े हुए पुत्र से मिल रहा हो। जैसे एक पिता होता है वो अपने पुत्र से मिलता है ना, बेटे से मिलता है, वैसे ही वो भी बेटे के समान ही था ना बाबा भारती का। बाबा भारती उसको बेटे के समान रखते थे सुल्तान को, तो वो उससे लिपट कर रोने लगे। बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते और बार बार उनके मुंह मुंह पर थपकियाँ देते। बहुत प्यार किया उन्होंने उसको, घोड़े को। और फिर वे संतोष से बोले, संतोष मतलब सेटिस्फाइड हो गए एकदम, क्योंकि उनको घोड़ा उनका वापस मिल गया था कि अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह ना मोड़ेगा। मुंह ना मोड़ना एक मुहावरा है बच्चों, मुंह मोड़ना एक्चुअली मुहावरा है, उसका मतलब होता है ध्यान ना देना, कि अब कोई भी ऐसा नहीं होगा जो गरीबों की सहायता नहीं करेगा, ये है उनका मतलब। क्यों क्यों उन्होंने ऐसे कहा बताओ कि बाबा भारती ने ऐसा क्यों कहा कि अब कोई गरीबों की सहायता नहीं करेगा? मतलब सब लोग करेंगे, क्योंकि खड़क सिंह ने बाबा भारती का घोड़ा वापिस दे दिया था।
ठीक है, वो उन, उसका मन बदल गया था। खड़क सिंह का मन कैसे बदला, उसने बाबा भारती का घोड़ा वापस क्यों दिया? वैसे भी क्वेश्चन आएगा ना कि भाई खड़क सिंह का मन कैसे बदला, उसका हृदय परिवर्तन कैसे हुआ, उसने क्यों बाबा भारती को उनका घोड़ा वापस दे दिया? क्योंकि जब बाबा भारती ने कहा, जब वो घटना हुई और बाबा भारती ने कहा कि मेरी तुमसे एक प्रार्थना है कि इस घटना को किसी को मत बताना, किसी के सामने प्रकट मत करना, क्योंकि कोई गरीब, क्योंकि उन्होंने उसका रीज़न दिया, ठीक है, क्योंकि अगर इस घटना का गरीबों को पता चल गया तो कोई भी गरीबों पर विश्वास नहीं करेगा। ये बात सुनकर जो खड़क सिंह है उसका मन बदल गया था और उसके मन में दया उत्पन्न हो गई थी। ठीक है, आशा करती हूँ बच्चों कि आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। इसके क्वेश्चन आंसर मैं आपको दूसरे वीडियो में दूंगी। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।